वहीं मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने दूधातोली में वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जी के समाधि स्थल पर जाकर के श्रद्धांजलि अर्पित की और मुख्यमंत्री ने फिर यह कहा कि वीरचंद्र सिंह गढ़वाली एक महान देशभक्त के साथ एक दूरदृष्टा भी थे। उन्होंने पहाड़ की पीड़ा को समझा था, वो दूरस्थ क्षेत्रों के विकास की बात को उठाते रहे, दृढ़ निश्चय के वो धनी थे। सीएम ने यह भी कहा कि राज्य निर्माण आंदोलन के शुरुआती दौर से ही गैरसैंण को राजधानी बनाने की संकल्पना हर आंदोलनकारी के मन में रही। गैरसैंण भराड़ीसैंण विधानसभा भवन का नाम भी चंद्र सिंह गढ़वाली के नाम पर है। हमने प्रदेशवासियों की भावनाओं का सम्मान करते हुए गैरसैंण को राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया। सीएम ने जिलाधिकारी को क्षेत्र का हाइड्रोलॉजिकल सर्वे करवाकर वाटर रिचार्जिंग के लिए वृहद स्तर पर पौधारोपण करवाने के निर्देश भी दिए हैं। तो वीरचंद सिंह की समाधि पर भी आपको बता दें कि सीएम आज पहुंचे थे, जहां पर श्रद्धांजलि उनके द्वारा दी गई। पौधारोपण भी इस दौरान मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया। साथ ही साथ यहां पर जो वाटर रिचार्जिंग है उसको और कैसे बेहतर बनाया जाए इसको लेकर के जिलाधिकारी को सर्वे करके इसके वाटर रिचार्जिंग को सुनिश्चित करने के निर्देश मुख्यमंत्री की तरफ से जारी किए गए हैं। तो सरकार दूरस्थ क्षेत्रों के विकास को भी सुनिश्चित कर रही है और भराड़ीसैंण में करोड़ों की सौगात को देते हुए ये बात मुख्यमंत्री के द्वारा आज कही गई है। जब दूधातोली में सीएम त्रिवेंद्र की तरफ से वृक्षारोपण किया गया तो वाटर रिचार्जिंग को लेकर के भी मुख्यमंत्री ने जिलाधिकारी को यह निर्देश किया है कि इसका हाइड्रोलॉजिकल जो सर्वे है वो करवा करके वाटर रिचार्जिंग की जो व्यवस्था है उसको और सुदृढ़ किया जाए ताकि यहाँ पर जो पानी है उसकी भी उपलब्धता सुनिश्चित रहे। वाटर रिचार्जिंग को लेकर के जो पौधारोपण है उस कार्यक्रम को भी प्रोत्साहित किया जाए, ये बात भी मुख्यमंत्री के द्वारा कही गई। हालांकि वीरचंद सिंह की समाधि पर भी सीएम पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने श्रद्धांजलि दी। वीरचंद सिंह ने पहाड़ की पीड़ा को बखूबी समझा, मुख्यमंत्री ने यह बात भी कही। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि वीरचंद सिंह दूरदृष्टा भी थे, उन्होंने पहाड़ की पीड़ा को बहुत पहले समझा था और वो ये चाहते थे कि दूरस्थ क्षेत्र का जो विकास है आ, वो सही तरीके से होना चाहिए। और राज्य आंदोलन की जब शुरुआत हुई है उस वक्त से ही लगातार वो इस बात को लेकर के प्रेरित करते रहे और गैरसैंण को राजधानी बनाने की संकल्पना भी उनकी थी और इसी वजह से मिनी सचिवालय का नाम भी आ, उन्हीं के नाम पर रखा जा रहा है। और ऐसे में अब वीरचंद सिंह के समाधि पर भी पहुंच के माल्यार्पण अर्पित करते हुए ये बात मुख्यमंत्री की तरफ से कही गई।